साथियों मफेर आजिरों अपने इस नए एपिसोड के साथ आज के आज हम चर्चा करेंगे देहे जत्या के मामलों के बारे में आपने देखा हुआ कि आज रोज अख़वार में पढ़ते हैं कि संदिक दवस्ता में इस त्रीकी मृत्यू फांसी लगाने से मृत्यू गला दवाने से मृत्यू जहर खाने से मृत्यू आग लगाने से मृत्यू इस पर कानून क्या है इस पर कानून है जिसमें इंडियन पेनल कोर्ट की धारा 304 बी 304 बी को बनाया गया जिसमें ये कहा गया कि अगर कोई इस तरी शादी के साथ वर्ष के भीतर अपनी स पतारित किया गया हो ऐसी हत्या को ऐसी मृत्यू को देह्ज इत्या माना जाएगा और उसमें धरा और वड़ाई गई भारती साक्षा दियम में इंडियन एविडेंस एक्ट में देख सो 13b जिसमें कोड यह प्रिज्यूम करेगी, कोड यह मानके चलेगी, कि अगर शादी के साथ वर्श के वीतर अनिचुरल डेथ हुई है, और शीवा सबजेक्टिड टू कुरॉल्टी और फॉर डाउरी की कोड यह मानके चलेगी, कि ये ऐसी हत्या दहेज हत्या थी और उसमें सारा ओनस सारा बर्डन एक्यूस के ऊपर होगा ये थाबित करने का कि उन्होंने ये हत्या नहीं की इसी लिए ये ऐसे मामलों में बहुत जादे कठोर कानून बनाया गया है दस साल तक ही सजा और इस पर आप्शन में एक चार्ज लगा जाता 302 का भी और जिसमें आज ही मैं कारावाज और फांसी तक की सजा है इन प्रावधानों के साथ हम चुकी समाज में रहते हैं हमें उन कारणों तक पहुंचना चाहिए जिसकी वज़े से अपराद कारेद होते हैं इन वीडियो में बनाने में या इन चीज़ों को आप तक लाने का मेरा उदेश यह नहीं है कि मैं आपको कानून की विस्तरत जानकारी दों वो तो कोई भी प्रोफेशनल देगा हम यहां उन बिंदों को डिसकस करते हैं उन पॉइंट्स को सामने रखते हैं जो उन अपराद का काराण होते हैं अगर हम उन का काराणों को द कि शादी से पहले मा और बेटी आपस में बातचीत करती हैं और मा उसे अपने वो बुरे वाले और वैसे परिशानी की छण बताती है जो उसने अपने बहूर बने रहने के दोरान भोगे हैं और इस तरह से वो एक अप्रियेंशन में डरती हुई कि अगर यह सोचते हुए क अपी नंद उसे कैसा वेवार करेगी यह देवरानी उससे कैसा वेवार करेगी सास और ससुर बहूर का वेवार कैसा होगा इसको उसने देखा नहीं होता है और एक ऐसी लड़की अपने पती के साथ एक नई जगे नया जीवन जीने के लिए जब पहुँचती है तो वहाँ पर वो यह चाहती है कि मेरा अधिकतम समय मेरे पती मेरे साथ गुजारे हैं लेकिन पती अतनी जल्दी अपने माबापको तो छोड़ नहीं सकता है वो अपने काम से लोटता है थोड़ी दिर मा के पास बैठता है थोड़ी दिर बेहन के पास बैठता है बाचीत करता है और फिर वो अपनी पत्नी के पास जाता है लेकिन अगर वो उनमें सामझे से नहीं बैठाता तो पत्नी थोड़ी दिनों में एक कुंठा में जीने लगती है और उ उसकी छोटी बेन उसके कपड़े पहनती थी तो उसे लगता था कि मेरी छोटी बेन कितनी सुन्दर लग रही है लेकिन चुकि वो एक मन में एक भै और एक कुंठा से घिरी हुई है जब उसके बिना पूछे उसकी साड़ी निकाल कर उसकी नंद पहन लेती है तो उसे लगता लगा लेती हैं ऐसा संबब नहीं है कि हर कitters ऐसा हो कि हर व्रेक्ति दहेच के लालक में किसी हथ कर देता हो वारंतों ऐसी स्थिदियां आ जाती है जिसमें लड़की अपने जीवन को समाप्त कर लेती है इसके पीचे कारण यही है कि जब पुत्री अपनी सास के पास कोई लड़क बहु जाती है और वो से यह कहती है कि आप मेरी पुत्री की तरह मुझे मानिए और सास भी उसे अपनी बेटी की तरह मानती है लेकिन दोनों में एक फरक है समाज ने यह मारी मांगें करती है लेकिन वो ससराल में पहुंचती है तो भले ही उसकी सास उसे माँ की तरह प्यार दे रही है उसे माँ की तरह वो वेवार सास से नहीं करना चाहिए वो उसके कले में लटक कर इठला नहीं सकती वो अपने ससर से उस तरह के से वेवार नहीं कर सकती इन सा के केस और इस तरह के केस बने उन्होंने का कि हमारे यहां पहले स्कूलों में एक सामाजिक शिक्षा का पीरे डुगा करता था और उसमें सामाजिक शिक्षा दी जाती थी जिसमें एक करें दूसरे के रिष्टों के बाई बहन के रिष्टे भाईयों के रिष्टें सास व ALL-N-Sतर के रिष्टे इन सब KY अन शल के बारे में घ्यान दिया आगा प्रप्रतु आज वह चीजस हमाबत हो चुपित हर घर में दूसरे तीसरे घर में 4帔 Sig मुकद में आपस में विरोधावास तो सबसे इसके लिए जिमेदार कौन है इसके लिए जिमेदार मेरी नजर में वो माबाप हैं जो जल्द वाजी में ये सोचते हैं कि बिना देखे बिना मानसिक सामानता के बिना ये देखे कि मेरे मेरी लड़की का जिस लगए से हम शादी करने जा रहा हैं बहले ही वो बहुत अच्छे पद पर हो बहुत अच्छा कमाता हो लेकिन उससे मांसिक सामांजस से नहीं है बिना ये देखे अपने पैसे के अपने स्टेटस के बल पर उसका विवा कर देते हैं और जिसकी परनिती देज अत्या के रूप में होती है देज अत्या के इस विकराल रूप को देखते हुए आज कल कोई भी पती जिसकी पतनी की इस परकार में अत्ती हो गई हो वो उसकी जमानत आम तोर पे उच्छे नियाले से भी नहीं होती इन मामलों में भी बहुत से मामलों में नावालिक ब beneficiary हैं ना उनको कुछ से कोई मतलब है एक और रूटीन में एक सी देखने को मिलती हैं जिसका कोड भी संग्यान लेता एक सर कि जिसे देखो कि वो कार मांग रहा है इसके अलावा और कोई सामने नहीं दिखाई देती क्या कार किसी की जान से जाधे बढ़कर है लेकिन खेर हम इन चर्चाओं में सामाजिक चर्चाएं फिर किसी प्लेटफॉर्म पर करेंगे लेकिन आज 304 बी के बारे में मैं बताऊंगा कि धारा 304 बी इतना कठोर कानून है कि जिस पर जो से उपर कही होंगे क्योंकि अगर उनने 25-30 साल के उमर में अपने ललके की शादी किये तो डेफिनिटली वह सीनियर सिटीजन की शेनी में भी होंगे लेकिन कहीं भी इसी तरह की जो ताना कशी घर में जो नंद और सास के बीच की वारतालाब होते है उस वारतालाब को यद के मकदमों को कम करने के लिए डोमेस्टिक वाइलेंस के मकदमों को कम करने के लिए ये छोटी सी बाते हैं छोटी सी सामाजिक बाते हैं जिसके लिए हमें जगे जगे बैठ कर चर्चा करनी चाहिए विवा में दहेज की कोई मांगना होते हुए भी आदर्श विवा होने के बाद भी बहुत सी जगे ऐसा देखा गया कि लड़कियों ने आत्मत्या कर ली वजह क्या थी लड़का कम पढ़ा लिखा है लड़की बहुत जादे पड़ी लिखी है उसकी एंबिशन्स थी वह चाहती थी कि मैं PCS का एक्जाम दूँ मैं प्रशास निगतकारी बनूँ लेक दिनपर दुकान पर बाटता है और इंटर पास है या इंटर फेल에 तो उनलोग में आपस में ना तो मानसिंग सामणजस बन पाता है ना उनमें अंतरंगदाँ पाती है और नतिजए यह होता है या तो मुछके में क्रूर्ता के मुछक्त में 49 rocky और अगर वह करूर्ता और अ पत्जों के कैलिवर और उसको देख कर उन पति और पत्री होने वाले पती-पत्री लड़का और लड़की के बीच मन किसके बन सके क्योंकि फिल्मे와 और नॉभल पढ़कर और फिल्मे देख तर सब क्या करेगा तो इन सब चीजों को भी देखना चाहिए दोनों परिवारों के आर्थिक किस तर को देखना चाहिए दोनों के सामाजिक किस तर को देखना चाहिए और तब इन रिष्टों में एक दूसरे को समझ लेने के बाद रिष्टे करने चाहिए यह बेमेल रिष्टों के तैय हो गया है कि विवा में 25 आदमी जाएंगे, 20 आदमी जाएंगे, बहुत लोगों के खर्चे बच रहे हैं, और जब एक लड़की वाले से, लड़के वाले कही रिश्टा करते हैं, और लड़की वाला उनकी खातिर करता है, तो आप ये क्यों सोचते हैं कि ये हमारा रिश का भी आपको ध्यार लखना चाहिए, जो कि ये एपिसोड बहुत छोटे-छोटे बनाना है, समय कम होता है, इसलिए किसी ना किसी विंदू पर हम चर्चा करते रहेंगे, और आपके सामने मैं आता रहूँगा, और बताता रहूँगा, ये मेरे अपने विचार हैं, जिनको सहायता दी है, सपोर्ट दी है, मैंने जो जेजमेंट्स पढ़ता हूँ, जो मैं कानून के ग्याता अपने मजिस्टेट और जेज साहिवान से डिसकेशन में सुनता हूँ, उसी के अधार पर मैं अपने ये विचार बना के आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ, आप इससे बात दे नहीं है, हो सकता है आपके विचार मेरे विचारों से विपरीत हूँ, परन्तु ये कोई क्रिटिसिस्म का विशे नहीं है, मैंने अपनी विचार आपके सामने रखे, अच्छे लगें, तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा, लाइक कीजेगा और देखते रह ये जहन.